मा तुम रो क्यों रही हो बेटा तेरे नाना जी की तब्यद बहुत खराब है हमें जल्दी से गाउं जाना होगा पर मा नाना जी को क्या हुआ ललिता की बात सुनकर छोटा रौनक भी उदास हो गया ये कहानी है ललिता और उसके 6 साल के बेटे रौनक की ललिता के पती मुकेश की बहुत पहले ही मौत हो गई थी मुकेश के जाने के बाद रौनक की जिम्मेदारी ललिता पर ही थी वो मेहनत मजदूरी करके रौनक और अपना पेट पाल रही थी उस दिन ललिता को पता चला कि उसके पिता जी की तब्यद बहुत खराब है नहीं मिलेगी इसलिए ट्रेन से जाना पड़ेगा अच्छा सुनो मा कुछ खाने को है क्या बहुत भूक लग रही है ललिता के घर से रेलवे स्टेशन की दूरी बहुत जादा थी और पैदल चलते चलते रौनक को बहुत तेज भूक लगाई थी ललिता ने अपनी पोटली खोली तो उसमें दो सुखी रोटी रखी थी और साथ में एक प्यास था सुखी रोटी देखकर रौनक का मूव बन गया लेकिन वो भी जानता था कि उसकी मा ललिता और वो बहुत तेजी में स्टेशन के लिए निकले थे रौनक ने चुप चाप रोटी और प्यास खाया औ अच्छ हम ट्रेन में जाएंगे रौनक को लेकर वहाँ से चली आई पिता के गम में वो ये बात भूली गई थी कि उसके साथ छोटा बच्चा भी है और रास्ते में मा भूक लगी है रौनक के बात सुनकर ललिता को होश आया उसके पास रौनक को देने के लिए कुछ नहीं था तभी वहाँ से एक आदमी गुजरा जो चिप्स और केक बेच रहा था भाया चिप्स हैं क्या नहीं चिप्स तो नहीं है लेकिन बस ये एक केक बचा है अच्छ नहीं देखकर वो केक वाला खुद ही वहाँ से चला गया रौनक भी समझ गया कि केक लेने के लिए उसकी मा के पास पैसे नहीं है और खिड़की की तरफ देखने लगा रौनक बहुत ही समझतार था उसने अपनी मा से फिर कोई जिद नहीं की कई घंटों के सफर के बाद ल वहाँ पहुचते ही रौनक रोने लगा ललिता समझ गए कि अब रौनक से भूग बरदाश्ट नहीं हो रही है तब ही वहाँ एक दुकान से आवाज आई पूरी सबजी खा लए ही है बेस रुपे में ही है उस आदमी की आवाज सुनकर ललिता को ऐसा लगा जैसे उसकी मु यह देखकर ललिता ने अपना डिबबा भी रौनक को दे दिया रौनक ने पेट भरकर खाना खाया और फिर शाम को मा पेट में बहुत तेज दर्द हो रहा है और तीन बार उल्टी भी हो चुकी है इतना कहते ही रौनक बेहोश हो गया ललिता फॉरन उसे डॉक्टर के पास लेकर पहुची तो डॉक्टर ने उसे बताया कि रौनक को फूट पॉइस दिंग हुई है ललिता को समझते देर नहीं लगी कि ये सब उस आलूपूरी की वज़े से हुआ है जो उसने रेलवे स्टेशन से खरीद कर रौनक को खिलाई थी फिर पूरे एक हफते बाद जब रौनक की तब्यत में कुछ सुधार हुआ तो उसने अपनी मा से कहा मा वो आलूपूरी बहुत ही गंदी थी मैं उसी से बिमार हुआ हूँ पता नहीं मेरे जैसे और कितने बच्चे बिमार होंगे उन गंदे अंकल की आलूपूरी खाकर रौनक ने लाख टके की बात गही जिसे सुनकर ललिता सोच में पढ़ गए और फिर थोड़ी देर सोचने के बाद ललिता को उसके जीवन का मकसद मिल गया और नया रोजगार भी ललिता ने स्टेशन के पास ही अपनी नई जोपड़ी बनाई और वहीं बड़ी सी कढ़ाई रखकर एकदम ताजी आलू की पर रहा था तभी वहाँ एक औरत आई उसके साथ एक छोटा बच्चा भी था जिसे देखकर रौनक ने कहा अराम से खाओ और जितना जीचाए उतना खाओ इसे खाकर तुम्हारी तव्यत खराब नहीं होगी क्योंकि ये आलूपूरी मेरी माने बनाई है उन गंदे अंकल मासूम रौनक की बात सुनकर वहाँ खड़े सभी लोग हंसने लगे और सामने खड़ा आदमी अपने बासी आलूपूरी के डिब पे समेटने लगा सुमित्रा क्या बात है तुने कठल में इतना तेल भर दिया रोहन और प्रिया ने सबजी चुई तक नहीं मालके मैंने तो रोजाना की तरह ही सबजी बनाई थी और कठल को थोड़ा फ्राई करके बनाया था शायद इसी वज़े से तेल दिख रहा होगा और मिर्श मसाले बिलकुल भी नहीं डाले खाने में बिलकुल फीकी बना दी ओ सुमित्रा बात सुन इसकी बातों को मत सुना कर तेरे हाथ की सबजियां बहुत स्वादिश्ट होती हैं अभी बहु को पका पकाया मिल जाता है न इसी लिए उसे कामवालियों की कदर नहीं जिस दिन तू कभी ना आये एक फुलका बनाने भी रसोई में नहीं घुस्ती सब खाना बाजार से ओर्डर होता है अच्छा सुन भिंडी की सबजी रखी है कल रात ये सब खाना खाने होटल चले गए किसी ने सबजी चुई तक नहीं वैसे क्या बात है तू थोड़ी परि जिसे उसके पती के पैर का एक्सिडेंट हुआ है तब से वो मजबूरी में यहां कोठी में रोटी बनाने का काम कर रही है सुमित्रा की मालकिन शोभा अच्छे स्वभाव के नहीं है पर सुमित्रा अकेली ही कमाने वाली है इसलिए वो यहां काम करके दो पैसे कमा लिती है मा आज बहुत देर लगा दी मुझे बहुत भूख लगी थी घर में कुछ भी खाने को नहीं रखा है मा ये क्या लाई हो ये ये मैं भिंडी की सबजी लाई हूँ तुम्हें भिंडी पसंद है ना मैं अभी तुम दोनों के लिए और तुम्हारे पापा के लिए रोटी सेख देती हूँ फिर गरम गरम रोटी भिंडी के साथ खाना सुमित्रा आज मेरी इस हालत के वजह से तुम्हें कितने दुख जेलने पड़ रहे हैं कास उस एक्सिडेंट में मैं मर ही जाता खबरदार जो ऐसी बात कही आज कह दिया आगे से मत कहना अरी तुम ही तो मेरा संसार हो तुम्हारे बिना तो हम तीनों नहीं रह सकते देखना एक दिन तुम जरूर ठीक हो जाओगे सुमित्रा बहुत हिम्मत वाली थी वो अपने पती को हमीशा हिम्मत देती रहती थी पर एक दिन सुमित्रा की हिम्मत खुद ही तूट गई जब उसकी मालकिन ने अचानक से उसे नौकरी से निकाल दिया पर मालकिन कोई कमी है तो वो बता दो मैं वो दूर कर दूगी ऐसे अचानक से आप मुझे नौकरी से निकाल दो कि मेरे पास कोई और घर भी नहीं है काम करने का मेरा बहुत नुकसान हो जाएगा मालकिन अरे शोभा एक बार सोच ले अगली बेचारी को कितने समय से तुने काम पर रखा हुआ है और अचानक से तु इसे निकाल रही है इसका पती वैसे ही बिमार है घर में दो छोटी छोटी बच्चियां भी है ऐसे किसी के पेट पर लाथ क्यों मार रही है मा जी आप चुप रही है आपको जादा पता है या मुझे पता इस घर का सुमित्रा मैंने तुमारा हिसाब कर दिया है ये तुमारे इस महीने के दो दिन आई हो तुम ये दो दिन के रुपे ले जाो कल से मता ना सुमित्रा रोती हुई घर चली जाती है घर पहुँचकर वो अपने पती को सारी बात कहती है वो भी ये सब सुनकर बहुत परिशान हो जाता है अचानक से सुमित्रा को कौन काम देगा हर कोई एकदम से विश्वास भी नहीं करता और वो भी एक रोटी बनाने वाली पर सुमित्रा शाम का खाना बना रही थी कि तभी उसके दर्वाजे पर खटखट होती है अरे मादा जी आप और इस समय आईए अंदर आईए सुमित्रा आज सुबर शोभा ने जो भी किया उस बात से मुझे बहुत ठेज पहुची है मैं मंदिर के लिए निकली थी पर मेरा मन मंदिर में भी नहीं टिक रहा था इसलिए मैं तुमसे मिलने चली आई मैं शोभा को तो नहीं सुधार सकती पर मैं तुम्हें एक सला देना चाहती हूँ अगर तुम मानो तो जी बोली माता जी सुमित्रा ये दस हजार रुपे रख ले और इनसे खुद का कोई खाने का ठेला लगा ले वैसे तु छोले भटूरे बहुत ही अच्छे बनाती है अगर तु चाहे तो छोले भटूरे का ठेला शुरू कर सकती है आजकर लोग छोले भटूरे खाना बहुत पसंद करते है और आगे सर्दियों के दिन भी आ रहे है तो तेरी अच्छी खासी बिक्री शुरू हो जाएगी पर माता जी आप मुझे इतने सारे पैसे दे रही हो मुझे अच्छा नहीं लग रहा सुमित्रा ये पैसे मेरे खुद के है मैंने जोड़े हुए थे और फिर इन रुप्यों की मेरे से जादा तुझे जरूरत है अब तु देर मत कर इन रुप्यों से जल्दी से छोले भटूरे का ठेला शुरू कर दे फिर मैं गरम गरम छोले भटूरे खाने आऊंगी उन रुप्यों को देख कर सुमित्रा के मन में हिम्मत जाग जाती है और वो माता जी को दिल से शुक्रिया करती है आज मुसीबत की इस घड़ी में माता जी उसके लिए इश्वर का रूप बन कर आई थी माता जी की सला सुमित्रा और उसके पती को ठीक लगती है और एकले ही दिन सुमित्रा छोले भटूरे का ठेला लगाने के लिए सारा सावमान एकठा कर लेती है और दो तीन दिन में ही उसका छोले भटूरे का ठेला शुरू हो जाता है पहले तो कभी नहीं देखा लगता है बाजार में ये छोले भटूरे वाली नहीं आई है भाईया बहुत ही स्वाधिस्ट छोले भटूरे बनाती है साथ में प्याज, चटनी, अचार और बूंदी का रायता भी एक प्लेट खाई थी कल मैंने सुमित्र का छोले भटूरे का ठेला चल पड़ता है उसमें नया आत्मविश्वास पैदा होता है धीरे धीरे वो छोले भटूरे के ठेले से अच्छे पैसे कमाने लगती है और एक चोटी दुकान किराय पर ले लेती है अब सुमित्रा की छोले भटूरे की दुकान थी उसके साथ साथ गाजर का हलवा, मूंकी दाल का हलवा, गुलाब जामून और कुछ मिठाईयां भी बेचनी शुरू कर दी थी सुमित्रा ने काफी अच्छे पैसे कमा लिये थे एक दिन वो माताजी से मिलने गई नमस्ते मालकिन वो माताजी से मिलना था माजी का पंदर दिन पहले स्वरगवास हो गया शुगर बढ़ गई थी और फिर काफी तब्वित खराब होने की वज़़ा से डॉक्टरों ने जवाब दे दिया था कुछ काम था माजी से, मुझे काम से जाना है, मुझे देर हो रही है माताजी के गुजरने की ख़बर सुनकर सुमित्रा की आँखों में आसु आ जाते है आज उनी के कारण उसके पास पैसे और काम था सुमित्रा जो रुपे माताजी को वापस करने गई थी, उन रुपियों से वो गरीबों में माताजी के नाम का दान करती है ताकि उनकी आत्मा को शांते मिल सके सुमित्रा के पती के पैर का उपरेशन भी ठीक ठाक हो जाता है अब दोनों पती पत्नी मिलकर छोले भटूरे की दुकान चलाते थे पर आज भी सुमित्रा माता जी के एहसान को नहीं भूल पाई थी इसलिए वो उनकी याद में महीने में एक दिन छोले भटूरे बना कर गरीबों में बाटती थी